मैं मुस्लिम हूं तू हिंदू है, हैं दोनों इंसान। ला मैं तेरी गीता पढ़ लूं, तू पढ़ ले कुरान। अपने तो दिल में है दोस्त बस एक ही अरमान, एक ही थाली में खाना खाए सारा हिंदुस्तान। जी हाँ दोस्तों, स्वतंत्रता दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं हिंदी व्याकरण की, और आज से हमने जो इसको कंटिन्यू करने की कोशिश की है कि अब हम हिंदी व्याकरण की भी कुछ क्लासेस बीच में लेते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। आज हम पढ़ेंगे संधि, और इसके अंतर्गत हम देखेंगे संधि के अर्थ और भेद। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम देखते हैं कि संधि किसे कहते हैं। दोस्तों जब कोई दो समीपवर्ती वर्ण आपस में मिलकर कोई विकार उत्पन्न करते हैं या परिवर्तन पैदा करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? संधि कहा जाता है। देखिए अभी ये बात कर रहा है वर्णों की। इससे पहले हमने समास के बारे में देखा था ना क्लास में, तो वहां पर हमने देखा कि जो शब्द हैं वो आपस में मिलकर एक शब्द बनाते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? उसको समास कहा जाता है। लेकिन अब वर्णों की बात की जा रही है तो वर्ण के मेल से क्या बनता है? वो संधि बनती है। देखिए संधि में प्रथम शब्द का अंतिम और दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण जोड़ा जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे देखिए राम जमा अवतार, तो राम में देखिए क्या है कि जो म है उसमें क्या छुपा है? अ है। क्योंकि हमने जब वर्णों के बारे में पढ़ा था तो प्रत्येक वर्ण में व्यंजन में क्या है? स्वर छुपा होता है। तो म क्या है? व्यंजन है ना, तो म में अ की आवाज आ रही है, लास्ट में आ रही है ना, तो इसलिए इसमें क्या है? ये स्वर छुपा हुआ है। और आगे वाला हम बोल रहे हैं, ये बोल रहा है कि दूसरे जो दूसरा जो शब्द है उसका पहला वर्ण, पहला वर्ण क्या है उसमें? अ है। तो देखिए और अ जब आपस में मिल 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 रहे हैं तो उसका क्या बन रहा है? आ बन रहा है। देखिए रामावतार, तो ये अ से अ जब मिलने पर क्या हो गया? आ हो गया। तो ये क्या हो गया इसमें? एक तरीके से विकार हो गया। तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है? संधि कहा जाता है वर्णों के मेल को। ठीक है। दूसरा देखिए जैसे उत जमा लास, तो यहां पर देखिए तो को हलंत किया गया है। तो हलंत करने का मतलब होता है कि इससे हमने स्वर की जो आवाज थी या जो स्वर ध्वनि थी उसको निकाल दिया है। ठीक है ना, क्योंकि तो क्या है? व्यंजन है, और जब हमने इसको हलंत कर दिया तो हमने इसमें स्वर की संधि को यहां से निकाल दिया। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या हो गया? उल्लास। तो देखिए तो और ल जब बन रहे हैं तो आधा ल इसमें एक्स्ट्रा आ गया, ये क्या हो गया? इसमें विकार हो गया। ठीक है। देखिए बाकी के जो हमने इधर उधर के जितने भी वर्ण हैं वो हमने बिल्कुल वैसे के वैसे रखे। ठीक है, ऊ की जगह ऊ ही रखा, लास की जगह लास ही रखा, लेकिन जो तो से ल बन गया थोड़ा सा, बस ये विकार हुआ वर्ण के चलते। ठीक है ना, और इसी को क्या कहा जाता है? संधि कहा जाता है। ठीक वैसे ही देखिए नमः जमा ते, तो नमः जमा ते का मतलब क्या है? नमस्ते। तो यहां पर हमने कुछ नहीं किया है, सिंपली जो विसर्गें थी देखिए तो उनकी जगह हमने क्या लगा दिया? आधा सौ लगा दिया, बाकी सारे के सारे वर्ण वैसे ही लिखे हैं।
तो कहने का सिंपल सा मतलब यही है कि संधि क्या होती है कि ये वर्णों का मेल है, ना कि शब्दों का मेल है। कि दो इसमें क्या होंगे, दो शब्द होंगे और उन दो शब्दों में जो पहले वाला शब्द होगा उसका हमने आखिरी वर्ण देखना है और जो दूसरे वाला वर्ण हो, शब्द होगा उसका हमने पहले वाला वर्ण देखना है और उन फर्स्ट और लास्ट के जो वर्ण हैं उन दोनों में ही क्या होगा, विकार होगा मिलने से उनके। क्लियर है दोस्तों? तो ये हो गया संधि कि दो निकटवर्ती वर्ण जब आपस में मिलकर कोई नया वर्ण बनाते हैं तो उसको क्या कहा जाता है, संधि कहा जाता है। चलिए अब हम देख लेते हैं कि संधि के कितने भेद हैं। उससे पहले देख लेते हैं कि sandhi vicched क्या होता है। अभी हमने संधि के बारे में पढ़ लिया तो अब विच्छेद देख लेते हैं कि क्या है। देखिए, नियमों द्वारा मिले वर्ण जब मूल अवस्था में लाए जाते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, sandhi vicched कहा जाता है। देखिए कुछ एक नियम है इसके कि उनके द्वारा ये बोल रहा है कि जब उसको अपनी उसी अवस्था में लाया जाता है उन दोनों वर्ण, दोनों शब्दों को, तो उसको क्या कहा जाता है, उसको विच्छेद का। विच्छेद का मतलब एक तरीके से उनको अलग करना है। देखिए जैसे कपीश है तो इसमें दो शब्द है ना, कपी जमा ईश, तो इन दोनों को हमने क्या कर दिया, अलग कर दिया। तो यही अलग क्या क्या अलग करना क्या कहलाता है, विच्छेदन कहलाता है, sandhi vicched इसको कहते हैं। ठीक है, तो यह हो गया दोस्तों कि sandhi vicched और संधि। अब हम देख लेते हैं कि संधि के कितने भेद हैं। अगर हम संधि के भेदों की बात करें दोस्तों तो संधि को जो इसके जो प्रथम वर्ण के आधार पर, जैसे हमने पहले पढ़ा ना कि पहले वर्ण के आधार पर इसके कितने भेद होते हैं, तीन भेद होते हैं कि हम पहले शब्द का क्या देखते हैं, अंतिम वर्ण देखते हैं और उसके बाद दूसरी चीजें देखते हैं, अगला जो वर्ण है उसका पहला वर्ण देखते हैं। ठीक है, तो ये कह रहा है कि इसमें तीन भेद हैं इसके, देखिए स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो स्वर संधि का मतलब है कि अगर संधि का प्रथम वर्ण स्वर हो तो उसे स्वर संधि कहा जाता है। ठीक है ना, यदि प्रथम वर्ण व्यंजन हो तो वह व्यंजन संधि कहलाती है और प्रथम वर्ण विसर्गयुक्त हो तो उसे विसर्ग संधि कहा जाता है। देखिए जैसे हमने पीछे पढ़ा था ना, जैसे हमारे पास है देखिए, जैसे हमने पढ़ा था देवाल्य, देव जमा आल्य, तो वह में क्या था, आल्य है। ठीक है, तो आगे तो वह में क्या है, अ है, तो वो स्वर संधि है। देखिए दूसरा था शब्द हमारे पास उत जमा लास, तो तो को हमने क्या किया था, हलंत किया था, तो वहां पर क्या था, वो व्यंजन संधि है, तो हलंत करने पर वो तो का रूप क्या हो गया, व्यंजन में आ गया ना, तो इसलिए वहां पर थी व्यंजन संधि। जैसे मनः जमा हर, तो मनः में क्या लगाई हमने, विसर्ग लगाई है, तो वहां पर क्या होगी, विसर्ग संधि। तो ये है संधियों की पहचान कि इस तरीके से इनको पहचानते हैं कि कौन किसमें कौन सी संधि है। ठीक है दोस्तों, ये इसके भेद हो गए, तीन भेद। अब हम देख लेते हैं सबसे पहले जो स्वर संधि का, जो सबसे पहला जो संधि का भेद है वो है स्वर संधि। देखिए स्वर संधि हमने पहले भी पढ़ लिया कि स्वरों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे ही स्वर संधि कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, कि जब दो स्वर आपस में मिलेंगे तब क्या होगा, तब स्वर संधि होगी।
ठीक है, जैसे देखिए यहां पर लिखा है देव आल्य, तो देव में देखिए क्या है, ठीक है ना, देव और आल्य, तो व में क्या है, अ छुपा हुआ है, और अ के साथ आगे क्या मिल रहा है, आ मिल रहा है। तो इसको क्या कहा जाता है, अ और आ इसके मिलने से क्या हो रहा है, बड़ा आ बन रहा है, मतलब आ बन रहा है, ठीक है ना। तो वो है देवालय। देखिए दूसरा है महाजमा ईश, महेश। तो ये आ और ई ए कैसे बन रहा है ये हम देखेंगे आगे। देख लेते हैं हम कि स्वर संधि के कितने भेद हैं। दोस्तों अगर हम बात करें स्वर संधि के भेद की, तो इसके पांच भेद हैं। सबसे पहले आता है दीर्घ संधि। आप इसमें साथ ही साथ देख रहे होंगे कि ये जो आ ई उ मैंने लिखा है, इनको भी आप याद रखिएगा। गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। तो ये पांच भेद हैं स्वर संधि के। देखिए दीर्घ संधि, दीर्घ का मतलब होता है लंबा या बड़ा। तो यहां पर देखिए आ है, तो अ से आ थोड़ा बड़ा है ना, तो ई है, तो ये क्या है, दीर्घ है, और उ है, दीर्घ है। तो मतलब हमने अभी दीर्घ संधि में कितने कितनी चीजें याद रखनी है, तीन, आ, ई और बड़ा उ। ठीक है, गुण संधि में हमने तीन चीजें याद रखनी है, ए, ओ, अर। ठीक है, ये हमें काम आएंगे आगे। वृद्धि संधि में देखिए इनकी पहचान जैसी बता रहा हूं मैं आपको कि वृद्धि, वृद्धि का मतलब होता है बढ़ोतरी। देखो जहां पर संख्या में क्या होगी, बढ़ोतरी होगी, एक तरीके से वृद्ध हो गया है ना, बड़ा हो गया। तो ऐ और औ, तो देखिए ऐ में एक मात्रा ऊपर लगी है तो ये दो हो जाती हैं, ठीक है ना, और औ इसमें तो ऑलरेडी दो मात्राएं लगी हुई हैं, तो यहाँ पर मात्राओं की क्या है, एक तरीके से वृद्धि हो रही है। ठीक है, तो ये वृद्धि संधि की पहचान आप इस तरीके से, मान लीजिए आपको कोई शब्द, उसके आपके रूल पता नहीं है, नियम पता नहीं है, आपने सिंपली मात्राएं याद रखनी है कि दो मात्राएं हैं या तीन या, या एक मात्रा है। तो अगर एक मात्रा होगी तो उसमें क्या हो जाएगा, गुण संधि हो जाएगा, दो मात्राएं होगी तो उसमें वृद्धि संधि हो जाएगा। अगर बड़ी की मात्रा या बड़े ऊ की मात्रा होगी तो उसमें दीर्घ संधि हो जाएगी। ठीक है, ये ये बहुत सिंपल है, आपको समझने में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी अगर आपने इनको इस तरीके से याद रखा। यण संधि में देखिए य र व, तो जो हमारे अंतस्थ व्यंजन है उनमें से हमने ल को छोड़ के तीन इसमें रखे हैं कि वो इसमें आते हैं। तो ये क्या है, ये है यण संधि। फिर आता है आपका अयादि संधि। तो अयादि संधि में देखिए क्या आता है, अय, आय, अब, आव। तो ये मात्रा के अनुसार अई, आई, अवि, अवि इस तरीके से भी बनते हैं, वो हम विस्तार से आगे देखते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं सबसे पहले दीर्घ संधि। तो देखिए दोस्तों दीर्घ संधि में क्या कहता है कि अ, आ, इ, ई, उ, ऊ के बाद यदि यही स्वर आए तो दीर्घ संधि हो जाती है। ठीक है, ये थोड़ा सा नियम आपने याद रखना इसको कि अ, आ, इ, ई मतलब ह्रस्व स्वर हैं ये या दीर्घ स्वर, दोनों ह्रस्व या दीर्घ स्वर के बाद यदि यही स्वर फिर से आ जाए तो उसको क्या कहा जाता है, दीर्घ संधि कहा जाता है। देखिए जैसे राम जमा अवतार है ना, तो यहां पर क्या है, रामावतार हो गया। ठीक है, तो यहां पर देखिए म में क्या है, अ है, और आगे अवतार में ऑलरेडी अ लगा है तो इसका क्या हो जाएगा, आ लग जाएगा। क्लियर है। तो ऐसे ही ये कह रहा है कि अगर देखिए यहां पर दूसरा है आ जमा अ, तो उसका भी क्या हो जाएगा, आ हो जाएगा। देखिए विद्या जमा अर्थी, तो विद्या जमा अर्थी, यहां पर क्या है, विद्यार्थी। विद्या में क्या है, आ लगा हुआ है ना, यहां पर देखिए आ लगा हुआ है और आगे क्या है, अ है, तो विद्या जमा अर्थी क्या हो गया, विद्यार्थी हो गया। क्लियर है दोस्तों। अगला देखिए नव जमा आगत, तो नव में देखिए क्या है, अ है और अ के बाद क्या है, आ है, तो अ जमा आ जब बनता है तो वो भी क्या बन जाता है, आ बन जाता है। तो ये इसका क्या हो गया, नवागत। विद्या जमा आलय, तो देखिए यहाँ पर आ और आ दोनों है तो वो भी क्या बन रहा है, आ बन रहा है। तो ठीक इसी तरीके से ई जमा ई क्या होगा, ई बड़ी ई होगा, और अगर छोटी ई और बड़ी ई दोनों होंगे तब भी ई होगा, और ऊ के साथ भी ऐसा ही हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया कि हमारी जो दीर्घ संधि है, दीर्घ संधि का मतलब क्या है कि जहां पर भी हमें क्या दिखे, आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ, ये मात्राएं बीच में दिखे दिखे तो उसको क्या कहा जाता है, दीर्घ संधि। ये देखिए विद्यार्थी में आ की मात्रा दिख रही है, ठीक है, नवागत में आ की मात्रा दिख रही है, विद्यालय में आ की मात्रा दिख रही है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि ई के अनुसार, ठीक है, दीर्घ संधि ये कहता है कि ये देखिए दीर्घ संधि यहां पर लिखा है ना, आ ई उ, ये हमने याद रखनी है ये तीन चीजें। उदाहरण देखिए स्वार्थी, तो स्वार्थी में क्या है, बड़ा है, धर्मार्थ बड़ा है, नवागत बड़ा आ, सत्याग्रह बड़ा आ, परीक्षार्थी यहां पर भी बड़ा है, ठीक है, देवालय, सीमांत, मतलब कहने का अभिप्राय क्या है, जहां पर भी बड़ी मात्रा आपको बीच में दिख जाए तो वही क्या है, दीर्घ संधि है, लंबी है मतलब, ठीक है। अतीव देखिए बड़ी की मात्रा है, कपीश में बड़ी की मात्रा है, कविंद्र में बड़ी की मात्रा है, रविंद्र बड़ी की मात्रा है, गिरीश बड़ी की मात्रा, कहीं भी आपको छोटी की मात्रा नहीं दिखेगी, ठीक है ना। तो बड़ा ही दिख रहा है, जहां भी जिस भी शब्द में आपको क्या दिखे, बड़ी ई की मात्रा दिखे, तो वहां पर क्या है, दीर्घ संधि है। लघुत्तर में देखिए बड़ा ऊ है, गुरुपदेश में बड़ा ऊ है, गुरुत्तर में भी बड़ा ऊ है, लघुर में भूधार, सब चीजें क्या हैं ये इसमें बड़ा ऊ ही लगा हुआ है। तो मतलब कहने का अभिप्राय क्या है, कहने का मतलब यह है कि जहां पर भी बड़ी ई आ बड़ा ऊ ये आपको दिखे तो वहां पर क्या होगा, दीर्घ संधि होगा। बहुत सिंपल और बहुत साधारण, आप शब्द देख के ही पहचान सकते हैं कि इसमें कौन सी संधि छुपी हुई है। तो आपने सिंपल सा आप क्या करना है कि अगर आपने इसको विस्तार से देखना है, मतलब ढंग से इसको पढ़ना है, तो आपने इसके नियम को थोड़ा सा याद करना है। अगर आप ये चाहते हैं कि आप जल्दी कुछ चीज़ देख लें तो आपको सिंपली ये तीन शब्द वर्ण याद रखने हैं, आ ई उ, ये मात्राएं इनकी सिंपली। चलिए दोस्तों, ये हो गया दीर्घ संधि। अब हम देख लेते हैं दूसरा जो इसका भेद है वो है गुण संधि। तो गुण संधि में हमने तीन चीजें याद रखनी है, इसमें भी ए, ओ और अर। तो देखिए कब बनता है ये, देखिए ये कहता है कि अ और आ यदि किससे मिल जाए, ई ई, यहां देखिए ई अ और आ ई ई से मिल जाए तो क्या बन जाता है, ए बन जाता है। देखिए यहां पर नर जमा ईश, नरेश, तो नर में क्या है, देखिए ये नर है तो इसमें क्या है, अ छुपा हुआ है, ठीक है ना। तो जब इसमें अ छुपा हुआ है तो आगे क्या है, ई है, ये है ना बड़ी ई, ईश। तो अ और ई क्या बन रहे हैं, जब ये मिल रहे हैं तब क्या बन रहा है, ए बन रहा है। तो इसीलिए बाकी चीजें हमने वैसे की वैसी रखी। देखिए न भी वैसा ही रखा, र भी वैसे ही रखा। र का जो अ था, अ के बाद ई था, उसको हमने ए में परिवर्तित कर दिया और र के ऊपर वो मात्रा लगा दी और नरेश बन गया। ठीक है, तो इसी को कहते हैं गुण संधि। देखिए अ और आ, अब देखिए अ और आ अगर किससे मिल रहे हैं, ये बोल रहा है उ उ बड़े बड़े उ से मिल रहे हो तो उसको क्या हो जाता है, ओ हो जाता है। ये देखिए कहने का मतलब क्या है दी, क्या है कि ये अ और आ जब उ उ से मिलेंगे तो उसका क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा। तो देखिए महाजमा उत्सव क्या हो रहा है, महाजमा उत्सव का क्या बन रहा है, महोत्सव। तो महा में क्या है, देखिए यहाँ पर आ है, आगे क्या है, उ है। ठीक है, आ और उ इज इक्वल टू ओ। तो इसका मतलब क्या है कि इसमें भी क्या है, गुण संधि है। क्यों? क्योंकि पहले में ए बन रहा है, दूसरे में ओ बन रहा है और तीसरे में अर देख लेते हैं हम। ये बोल रहा है कि अ और आ, पहले तो क्या आएगा, पहले अ आ ही आएगा, ठीक है ना। बाद में क्या होगा कि ये अ आ अगर किससे मिल जाए, ई ई उ उ री, ये तीन चीजें याद रखनी है आपने, है ना। इन तीन से कौन मिल जाए, आ अ आ मिल जाए तो वो क्या हो जाएंगे, उसका हो जाएगा ए ओ और अर। ठीक है, अ आ अगर री से मिल रहे हो तो अर। देखिए देव जमा ऋषि, देवर्षि, तो वो देखिए देव हमने पूरा वैसा ही लिख दिया, ऋषि की जगह हमने क्या कर दिया, अर लगा दिया, ठीक है ना, अर्षि, देवर्षि। ठीक है, वो में क्या है, अ है, आगे र है, अरि अर हो गया ना, ऋषि, देवर्षि। क्लियर है दोस्तों? तो ये था गुण संधि। अब इसके देखिए जैसे नीचे क्या है, उदाहरण दिए हुए हैं, जैसे नरेंद्र, तो इसको कैसे करेंगे हम, देखिए नर जमा इंद्र, ठीक है ना। तो ये जो नर जमा इंद्र है, देखिए नर में क्या है, अ है और आगे क्या है, ई है, तो इसका क्या बन गया, ए बन गया, ठीक है ना। और वैसे ही देखिए अगला जो है नरेश, तो इसमें भी क्या है, नर जमा ईश। तो देखिए हर जगह एक ही मात्रा आ रही है, कहीं भी आपको कोई भी दो मात्राएं नहीं दिखेगी, सिंपली एक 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 ही मात्रा दिख रही है। तो ये ए संबंधी हो गया। दूसरा ओ देख लेते हैं। देखिए ओ में क्या है कि जैसे वीरोचित, तो इसमें देखिए ओ की मात्रा लगी है। सगुणोपासना, यहां भी ओ की मात्रा लगी है। देवोपासना, ठीक है, देव जमा उपासना। महाजमा उत्सव, महोत्सव। महाजमा उदय, महोदय, ठीक है, तो यहां पर भी ओ की मात्रा लगी है। अब देखिए ये अर वाले देख लेते हैं, तो अर वाले देखिए कौन सा है, महाजमा ऋषि, महर्षि, तो ये गलत हो गया, दिवशी हो गया, देव जमा ऋषि देवर्षि होगा, है ना, ऐसे होगा, देव ऐसे, क्लियर है, देवर्षि, ठीक है, सप्त जमा ऋषि, सप्तऋषि। ठीक है दोस्तों, तो ये था गुण संधि। आपने सिंपली इसमें याद क्या रखना है, सिंपली आपने मात्राएं याद रखनी है। ए ओ अर की आपको बीच में कहीं भी मात्रा दिखे तो उसमें क्या है, तो उसमें आपका हो जाएगा गुण संधि। क्लियर है दोस्तों। अब हम देख लेते हैं अगला, जिसमें है वृद्धि संधि। देखिए वृद्धि मैंने पहले भी कहा, जहां पर आपको बढ़ोतरी दिखे वो क्या है, वो वृद्धि संधि है। मतलब मात्राएं ए और औ दो ही होती है ना, जहां पर दो दो मात्राएं लगती हैं शब्द के लिखने पर, तो उसको क्या कहते हैं, वृद्धि संधि कहते हैं। ये कह रहा है देखिए अ और आ का मेल हर जगह ही आ रहा है कि इन दो का मेल किससे हो, अगर ए से हो तो क्या बन जाएगा, ए बन जाएगा। अगर ये में इनका मेल किससे हो, ओ से हो, तो इसका क्या हो जाएगा, औ हो जाएगा। जैसे मत जमा ऐक्य, मतैक्य। देखिए तो में क्या है, तो में अ है ना, और आगे क्या है, आगे ए है, अ जमा ए इज इक्वल टू ए, ठीक है। अगर ओ से मिल जाएंगे तो वो हो जाएगा डबल उसमें औ की मात्रा है। मतलब अ के बाद अगर ए आया तो ए, ओ आया तो औ। बहुत सिंपल है ये, सिंपल, इसको आपने सिंपली समझना है कि अ आ के बाद ए और ओ आ जाए तो ए और औ में ही बदलेंगे वो, ठीक है ना। जैसे मतैक्य वनौषधि, उदाहरण देखिए इसके, जैसे एक एक, एक जमा एक, ऐसे होगा, एक जमा एक, ठीक है ना। तो एक जमा एक, देखिए क में क्या है, क में अ है, ठीक है, आगे क्या है, ए है, अ जमा ए क्या बोल रहा है ये, अ जमा ए, सॉरी अ जमा ए, तो ये क्या हो गया, ए हो गया। तो ये, ये नीचे वाली मात्रा अपने आप में, ऊपर एक और लग गई तो मतैक्य, ठीक है। तो ये है दोस्तों वृद्धि संधि। तो वहां जहां पर मात्राओं की क्या हो जाए, वृद्धि हो जाए। देखिए मतैक्य दो मात्राएं लगी है, लोकेशना में भी दो मात्राएं, सदैव तथैव महोज परमौषधि दंतोष्ठ महोदार्य। मतलब कि जहां भी आपको क्या दिखे, दो मात्राएं बीच में दिख जाएं तो उसका मतलब क्या होगा कि वहां पर वृद्धि संधि होगी। आपने बिना कुछ देखे उसका उत्तर सही करना है। देखिए बीच में आ रही है सब जगह, है ना, तो इसको क्या कहते हैं, वृद्धि संधि कहते हैं। अगला है देखिए यण संधि। तो यण, यण संधि में य र व ये तीन चीजें हमने याद रखनी है। ये कहता है कि इसमें देखिए ये क्या कह रहा है कि यदि इ ई उ उ री के बाद भिन्न स्वर आए तो य व र बन जाता है। देखिए कैसे, जैसे प्रति जमा एक, तो प्रति में क्या देखिए, प्रति में ई है, ठीक है, आगे क्या है, ए है, ए है, तो इसका क्या बन रहा है, य बन रहा है। तो देखना है आपने तो में कौन सी मात्रा लगी है, सॉरी ई में तो ऑलरेडी ई है, आगे वाला शब्द आपने वर्ण आपने देखना है जो दूसरा शब्द है। देखिए एक, एक तो ए से हो रहा है ना, जैसे उच्चारण से या जिस तरीके से वो शुरुआत हो रही है उसकी, ठीक वैसे ही आपने उसको लिखना है। जैसे प्रति जमा एक प्रत्येक। क्लियर है दोस्तों। तो एक से ये, अगर आ होगा प्रत्याक, तो यही इस तरीके से होगा ये, ठीक है। अगला है देखिए सु जमा आगत, तो यहां पर क्या बोल रहा है ये कि उ, देखिए पहले क्या था, ई से था, अब सु में क्या है, उ है, दोनों, ठीक है। तो आगत, इनके बाद भिन्न स्वर, तो आ क्या है, आ भिन्न है ना, किन से, ई ई उ उ और री से भिन्न है ना, तो ये आ है। तो ये बोल रहा है कि अगर ये इससे मिल जाए तो वो क्या बन जाएगा, उसका वो बन जाएगा। उ अगर अ से मिल जाएगा तो उसका क्या हो जाएगा, वो बन जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आ से मिल रहा है तो क्या हो जाएगा, वा, ठीक है, जैसे य में जो था, क्लियर है। तो इसलिए इसका क्या हो जाएगा, सु जमा आगत इज इक्वल टू स्वागत, ठीक है। देखिए बीच में क्या आ रहा है, वो आ रहा है ना यहाँ पर ये वाला, ठीक है, और यहाँ पर क्या आ रहा है, य आ रहा है, किसमें, प्रत्येक में, ठीक है। वैसे ही मात्रा आ गया, तो यहाँ पर आपने र, र का मतलब है त्र, सिंपली अगर आप इसको इस तरीके से भी याद रख सकते हैं कि जहां पर भी आपको बीच में त्र त्रिशूल वाला दिख जाए तो उसमें कौन सा हो जाएगा आपका, उसमें हो जाएगा यण संधि। क्लियर है दोस्तों। अब इसके उदाहरण देख लेते हैं कि क्या है। जैसे अत्यधिक, देखिए इसमें क्या है, इसमें आधा त य, तो य लगा है ना बीच में, प्रत्येक, प्रति जमा एक, प्रत्येक, इति जमा आदि, इत्यादि, तो यहाँ भी या है, यहाँ भी य है, यहाँ भी य है। तो ये जो सारी चीजें हैं ये क्या हैं, ये हैं आपके यण संधि। और जैसे नीचे देखिए स्वच्छ, सु जमा अच, तो उ और अ है, तो उ और अ जब आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, वो बनाते हैं। अनु जमा एषण, अन्वेषण, वधु जमा आगमन, वध्वागमन, ठीक है। तो वधु में क्या है, छोटा उ है और आगे आ है, तो इसलिए इसका क्या बन गया, वा बन गया। क्लियर है दोस्तों। मातृच्छा मात्राज्ञा, तो मातृच्छा मात्राज्ञा मतलब मातृ जमा इच्छा, ठीक है। तो री है ना मातृ में, देखिए आगे क्या है, ई है, री है ये वाला, आगे क्या है, भिन्न स्वर ई है ये वाला, ठीक है, मातृच्छा, तो इसलिए इसमें क्या हो जाएगा, यण संधि हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, बहुत सिंपल है ये नियम, इसको याद रखना। सिंपली आपने इन चीजों को याद रखना है कि यण संधि में क्या बनता है बीच में, य र व, तो र को आप याद रख सकते हैं त्र से भी। क्लियर है दोस्तों। तो ये हो गया हमारा यण संधि। अब हम देख लेते हैं अंतिम जो संधि है स्वर संधि का भेद, वो है अयादि संधि। तो देखिए अयादि, जैसे ही अयादि आता है तो हमने याद क्या रखना है, अय आय अव आव, तो अयादि अय आय, मतलब एक तरीके का उच्चारण आ रहा है ना, तो इसीलिए इनका नाम क्या दिया है, अयादि संधि। ये देखिए अयादि कब होती है, अयादि संधि में आपने ए ऐ ओ औ ये दो चीजें याद रखनी है। कौन कौन सी चीजें याद रखनी है, ये इनका मेल, मतलब ये अगर पहले आ जाए, आपको दिख जाए किसी भी शब्द में ये मात्राएं लगी हों आखिर में, पहले शब्द के जो दो शब्द होते हैं ना संधि में, जो पहले शब्द के अंतिम में आपको अगर ए ऐ ओ औ ये मिल जाए, किससे, भिन्न स्वर, इनके अलावा कोई भी स्वर आ जाए तो ए का देखिए क्या हो जाएगा, अय हो जाएगा। ए का क्या हो जाएगा, अय, ठीक है। तो अय का मतलब क्या है, देखिए ने जमा अन, तो ने, ने में क्या है, ए लगा है ना, और आगे क्या है, अ है, ए जमा अ इज इक्वल टू आय, बन गया ना, बन गया ना अय, नयन। ने जमा अन नयन, ऐ, अगर ऐ हो तो उसका आय, ने जमा आयन तो नायन हो जाना था, लेकिन यहां पर क्या है, ने जमा आय है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, नायक, ने जमा अक, नायक। क्लियर दोस्तों? तो बहुत सिंपल है ये, इसको भी समझना कोई मुश्किल बात नहीं है। आपने सिंपली सा थोड़ा सा दिमाग लगाना है इसमें कि क्या कहना चाह रहा है ये। देखिए ए अगर किससे मिल जाए, ए का मेल अगर किससे हो, अ से हो तो उसका हो जाएगा आय, अगर आ से हो तो उसका हो जाएगा आय। मतलब जिस तरीके से जहां मिल रहा है उसको वैसे ही करना है। अगर ई से मिल रहा हो तो आई, जैसे न जमा इका नायिका, ऐसे होगा ना। तो ये क्या है, ये है हमारी अयादि संधि, जहां पर इस तरीके के आए। देखिए आगे आता है कि ओ का क्या बन जाएगा, अव बन जाएगा। जैसे पो में देखिए क्या है, ओ है ना, और आगे क्या है, अ है, तो पो जमा अ इज इक्वल टू पवन, ठीक है। तो ठीक वैसे ही औ का क्या बन जाएगा, आ बन जाएगा। जैसे पौ है तो अगर वो मिल जाएगा अ से तो उसका क्या बन जाएगा, आव, ठीक है। तो ये क्या हो गया, पावन, ठीक है। तो क्लियर है। उदाहरण देख लेते हैं इसके, जैसे गायक है, पावक है, गायन है, भावन है, नयन है, चयन है, गवीश है, नाविक है और भावुक है। तो ये क्या है, ये अलग अलग भेद हैं अयादि संधि के। इन शब्दों में देखिए गाय में, गायक में क्या है, आय दिख रहा है, पावक में आव दिख रहा है, गायक गायन में क्या है, आय है, और भवन में क्या है, अव है, ठीक है ना, भव अव, ठीक है। नयन में क्या है, आय है, ठीक है। चयन में भी क्या है, आय है। गवीश में क्या है, अवी है, नाविक में अवी है, छोटे वाला, ठीक है। तो ये थे दोस्तों अयादि संधि, अय आय अव आव, इस तरीके से इनको याद रख सकते हैं। अगर हम पहले से इनकी बात करें तो जो हमारा देखिए सबसे पहले दीर्घ संधि आता है, तो उसमें हमने याद क्या रखना है, उसमें हमने सिंपली याद रखने हैं आपके जितनी भी दीर्घ हैं, जैसे हमारे आ ई उ, ये तीन हैं, इनको याद रखना है कि ये मात्राएं कहीं भी बीच में आ जाए तो उसमें क्या है, दीर्घ संधि है। गुण संधि में आपने ए ओ और अर को याद रखना है, तो उसमें क्या है, बीच में ए ओ और अर की मात्राएं लगी होंगी, वो क्या होगा, गुण संधि होगी। उसके बाद आपका आएगा वृद्धि संधि। वृद्धि संधि में जहां भी आपको शब्दों के बीच में दो मात्राएं दिख जाए ए और औ की, उसमें क्या होगा, उसमें होगा वृद्धि संधि। और उसके बाद यण संधि में आपने क्या देखना है, य र व, ये तीन आपको बीच में, और र का मतलब है त्र, और लास्ट में अयादि संधि। अयादि संधि में अय आय अब आव, इस तरीके के उच्चारण अगर लास्ट में आए तो उसको कहेंगे अयादि संधि। तो ये था दोस्तों हमारे स्वर संधि के कुछ एक भेद। फिलहाल आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे।